Hello everyone, this is Savita Chauhan. Welcome to MBD Arya Model School, Class 9, Civics Chapter 2, Constitutional Design. Today we read about uh, topic why do we need a constitution 2.2. इस वीडियो में स्टूडेंट हम समझेंगे कि हमें Constitution की ज़रूरत ही क्यों पड़ती है। जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आप लोग पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से साउथ अफ्रीका का जो निष्कर्ष निकला था वो Constitution के थ्रू ही निकला। जैसे कि आपने कॉन्फ्लिक्ट देखे थे उन दोनों के बीच में, साउथ अफ्रीका में जो गोरों और कालों के रंग भेद नीति की वजह से जिस तरीके से ब्लैक पीपल्स पे जो साउथ अफ्रीका में रहने वाले जो लोग हैं उनको, जो वहाँ के नेटिव हैं उन्हें जो ब्लैक हैं उन्हें ब्लैक पीपल कह के बुलाया जाता था और जो गोरे हैं जिनका रंग साफ था तो उन्हें गोरे कहा जाता था, यानी वाइट पीपल। तो इस तरीके से जो वाइट पीपल थे, जिस तरीके से उन्होंने उन्होंने साउथ अफ्रीका को गुलाम बनाया और गुलाम बनाने के बाद उन पे बहुत ज़्यादा ऑप्रेस किया, ऑप्रेस्ड किया और ऑप्रेस करने के बाद मतलब कंटिन्यू उनको आ, कोशिश करी कि वहाँ पे वो आ, अपना डोमिनेट रखें और वहाँ से गुलाम बना सकें। जैसे भारत का एग्ज़ाम्पल है अगर आप देखेंगे, लेकिन भारत और साउथ अफ्रीका में ये डिफरेंस है कि वहाँ साउथ अफ्रीका में वो जाके सेट होने लगे थे जो अमेरिकन थे। तो अमेरिकन जो थे, जब जो गोरे थे वहाँ जाके जब सेट हुए तो उन्होंने क्या करा कि जब इनको ज़रूरत से ज़्यादा दबाने की कोशिश करी तो रेवोल्यूशन हुआ। ठीक है, वहाँ के जो लोग रहने वाले थे, जो ब्लैक पीपल थे, उन्होंने आंदोलन शुरू कर दिया, रेवोल्यूशन शुरू कर दिया कि हम लोग ये गलत चीज़ों को नहीं मानेंगे जो डिस्क्रिमिनेट हो रहा है हमारे साथ। तो उसके लिए जो स्पेशल जो पीपल थे, जैसे कि वहाँ लोगों ने सर्वाइव करा, संघर्ष करा, स्ट्रगल करा, उसका रिजल्ट क्या आया? फिर बाद में उनको भी मानना पड़ा कि भाई हम इन लोगों को ज़्यादा डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं। तो उन्होंने फिर क्या कर दिया, उनको छोड़ दिया और वहाँ पे स्वतंत्र हो गया और वहाँ पे फिर Constitution एस्टेब्लिश किया गया। लेकिन अगर Constitution नहीं होता तो वो एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं कर पाते कि ठीक है आज तो एग्री हो गए कि भाई हाँ आप फ्री हो और अपने हिसाब से काम कर सकते हो। गोरों ने जब उन ब्लैक पीपल्स को बोला, साउथ अफ्रीका में फ्रीडम वहाँ मिल गई थी, लेकिन अब वहाँ पे रहने वाले जो गोरे हैं वो कालों पर कैसे, मतलब ब्लैक पीपल्स पे कैसे ट्रस्ट करें और ब्लैक पीपल जो हैं वो वाइट पीपल्स पे कैसे ट्रस्ट करें। तो आपस में एक ट्रस्ट बनाने के लिए एक Constitution एस्टेब्लिश होना बहुत ज़रूरी है। भाई किसी भी कंट्री में ठीक है वो डेमोक्रेसी हो, आ, मतलब Constitution है या नहीं है वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर डेमोक्रेसी है यानी वो फ्री हो चुका है और वहाँ पे डेमोक्रेसी है, वो लोकतंत्र है वहाँ पे, तो that means वहाँ पे Constitution का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो एक Constitution की ज़रूरत क्यों है, अफ्रीका के एग्जाम्पल अगर आप सेट करके देखेंगे ना तो पता चल जाएगा। एक एग्जाम्पल अगर आप देखें तो फुटबॉल गेम का ले लो, किसी भी गेम का ले लो, अगर रूल रेगुलेशन स्टूडेंट नहीं होंगे तो आप ये बताओ कि किस क्राइटेरिया के बेस पे आप डिसाइड करोगे कि कौन सी टीम विनर है और कैसे आपको पता चलेगा कौन सा ज़्यादा प्लेयर अच्छा है और कौन सी टीम अच्छा प्ले कर रही है। तो एक रूल रेगुलेशन होना बहुत ज़रूरी है जिसके क्राइटेरिया के अंदर ही वर्क करें दोनों टीम्स और डिसाइड कर सकें कि हाँ हम इन नियम को नहीं तोड़ेंगे और ट्रस्ट ट्रस्ट कर सकें कि उस ट्रस्ट के बेस पे ही फिर विनर जो होती है टीम डिसाइड की जाती है कि हाँ हमारे साथ सही होगा, कोई हमारे साथ गलत नहीं कर रहा। इसी तरीके से एक Constitution भी होता है स्टूडेंट जिसके अंदर कुछ सेटअप किए जाते हैं, रिटर्न रूल्स होते हैं जिनको सब एक्सेप्ट करते हैं वहाँ कंट्री के लोग, तो वो क्या कहलाता है? Constitution कहलाता है। और Constitution की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि एक दूसरे पर ट्रस्ट करें, सिंपल है। अब हम स्टूडेंट इसको थोड़ा सा डीपली रीड करेंगे ताकि आप इसको समझ सकें और हम ये वीडियो के थ्रू जानने की कोशिश करेंगे why do we need a constitution and what does a constitution do. Constitution करता क्या है और Constitution की हमें ज़रूरत क्या है, तो वो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। The South African example is a good way to understand why we need a constitution and what to and what do constitutions do. That means अभी मैंने आपको समझाया साउथ अफ्रीकन का एग्जाम्पल सबसे बेस्ट है, अगर आपको देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। सेकंड, Constitution क्या करता है वो हम इसमें पढ़ेंगे। The oppressor and the oppressed in this new democracy were planning to live together as equals. दमन करने वाला यानी जो अत्याचार कर रहा है या जिस पे अत्याचार हो रहा है, ऑप्रेस्ड में जिस पे हो रहा है और ऑपरेसर में जो अत्याचार कर रहा है। In this new democracy were planning to live together is as equal. तो एक कंट्री के अंदर जो ऑपरेसर या ऑप्रेस्ड न्यू डेमोक्रेसी में प्लानिंग करते हैं एक साथ रहने की और uh, वो uh, सोचते हैं कि इक्वल हो, मतलब दोनों के दोनों इक्वल होने चाहिए। It was not going to be easy for them to trust each other. ठीक है, वो एक साथ रह लेंगे, न्यू डेमोक्रेसी के अंदर प्लानिंग भी करते हैं, लेकिन क्या ये आसान होगा? They had their fears, जो उनके डर डर हैं आपस में लेकर, एक दूसरे को लेकर कि भाई आज तो सब ठीक है लेकिन क्या कल भी ऐसा होगा। They wanted to safeguard their interest. तो सबसे पहले वो क्या सोचेंगे कि हमें कोई सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, कोई ऐसा सेफ गार्ड होना चाहिए, उसके बारे में वो सबसे पहले सोचेंगे। The black majority was keen to assure that the democratic principle of majority rule was not compromised. That means black people की मेजोरिटी क्या चाहेगी, वो चाहते हैं कि डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल ऐसे होने चाहिए कि वो हमारी मेजोरिटी के साथ कोई कंप्रोमाइज़ ना करें, कि भाई पता चले कि हमारी मेजोरिटी है तो उसके लिए कोई रूल रेगुलेशन बना दें। They wanted substantial social and economic rights. That means वो कहना चाहते हैं कि इंपॉर्टेंस तो होनी चाहिए हमारी मेजोरिटी की और सोशल में और इकोनॉमिक में दोनों राइट्स होने चाहिए। एंड द वाइट माइनॉरिटीज़, जो कि वाइट जो माइनॉरिटी हैं जिनकी संख्या कम है साउथ अफ्रीका में, was keen to protect its privileges and property. और वो क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी सेफ होनी चाहिए और हमारे विशेषाधिकार जो हमें मिले हुए हैं वो सेव होने चाहिए। ऐसा ना हो कि न्यू Constitution, अब जो ये डेमोक्रेसी बन गया है कंट्री, अब ऐसे फ्री होने के बाद साउथ अफ्रीका में जो Constitution बना है, तो ऐसा ना हो कि हमारी सारी प्रॉपर्टी छीन ली जाए, विशेषाधिकार छीन लिए जाए, क्योंकि जो साउथ अफ्रीका है उसमें मेजॉरिटी किसकी है, ब्लैक पीपल्स की, और जो माइनॉरिटी है वो वाइट पीपल की है, तो इसका बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। अब दोनों अपनी अपनी चीज़ें चाहते हैं, चाहने के बाद वो ऐसा क्या करेंगे कि भाई दो ऐसा क्या होना चाहिए कि दोनों की बात रखी जाए। After long negotiation both parties agree to a compromise. दोनों ही पार्टी अब एक बातचीत करने के बाद क्या एग्री कर जाती हैं कि चलो ठीक है, हम कंप्रोमाइज़ करने के लिए एग्री हैं। अब क्या कंप्रोमाइज़ करेंगी दोनों ही पार्टीज जो कंट्री में रहते हैं, ब्लैक और white. The whites agree to the principle of majority rule and that of one person one vote. तो वाइट पीपल एग्री हो गए, ब्लैक पीपल जो चाहते थे वो चाहते थे हमारी मेजोरिटी होनी चाहिए और उसको इफेक्ट नहीं होना चाहिए और वन पर्सन वन वोट वाला रूल चाहते थे, तो ठीक है वो एग्री हो गए जो वाइट पीपल्स थे। They also agreed to accept some basic rights for the poor and the workers. और वो एग्रीड करते हैं कि ठीक है, हम जो गरीब लोग हैं और जो वर्कर्स हैं उनके भी कुछ बेसिक अधिकार राइट्स होने चाहिए, हम उनके लिए भी एग्री हैं। एंड द ब्लैक्स एग्रीड, और जो ब्लैक थे वो एग्रीड करते हैं that majority rule would not be absolute. ठीक है कि जो हमारे जो मेजॉरिटी रूल हैं वो ही मतलब इतने बेस्ट नहीं होने चाहिए कि वो किसी माइनॉरिटी को क्या करें, लॉस करें। ठीक है, नॉट बी एब्सोल्यूट, वो बेस्ट नहीं हो सकते हैं, but they agree that the majority would not take away the property of the white minority. और इसके चलते वो ये भी कहते हैं कि ठीक है, हम किसी भी वाइट पीपल्स की ना तो प्रॉपर्टी लेंगे और ना उनके विशेष अधिकार छीनेंगे। तो दोनों ही एक दूसरे के जो वांट्स थे, जो इंटरेस्ट थी, एग्री हो जाते हैं। भाई जब एग्री हो जाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग Constitution में रूल रेगुलेशन बनाएंगे, क्योंकि क्या होता है कि स्टूडेंट किसी भी कंट्री के अंदर रूल रेगुलेशन जब बनाए जाते हैं, Constitution उसके वहाँ पे रहने वाले लोगों के अकॉर्डिंग बनता है। मोस्टली लोग क्या चाहते हैं, किस तरीके के विचार रखने वाले होते हैं। जैसे कि किसी कंट्री का एग्जाम्पल हो अमेरिका, अगर वहाँ पे ज़्यादा लिबर्ट लिबर्टी यानी स्वतंत्रता प्राप्त करने वाले लोग के विचार आइडियोलॉजी के हैं कि भाई हमें ज़्यादा लिबर्टी मिलनी चाहिए, तो वैसे ही Constitution में मोस्टली उनके लिए एक कुछ ना कुछ रूल रेगुलेशन होंगे। तो मतलब ये डिपेंड करता है कि उस कंट्री की आइडियोलॉजी लोगों की क्या है, किस तरीके की है। तो अब यहाँ पे दोनों की आइडियोलॉजी क्लियर हो जाती है तो उसके अकॉर्डिंग Constitution में रूल रेगुलेशन बनाना ईजी होगा और दोनों ही क्या होंगे, ट्रस्ट कर पाएंगे। And the compromise was not easy, लेकिन कंप्रोमाइज़ करना ईजी भी नहीं है। How was this compromise going to be implemented, अब इसको uh, कैसे सुधारा जाएगा। Even if they managed to trust each other, अगर एक दूसरे पे मैनेज करें कि भी ट्रस्ट करते हैं, what was the guarantee that this trust will not be broken in future. और क्या गारंटी है, ठीक है आज ट्रस्ट करते हैं कि फ्यूचर में वो ट्रस्ट नहीं टूटेगा। And the only way to build and maintain trust in such a situation is to write down some rules of the game that everyone would avoid abide by. That means कि इसका एक ही तरीका है कि ऐसी सिचुएशन में कुछ रूल रेगुलेशन लिखे जाएं और लिखने के बाद क्या होगा, वो जो रूल है सबको अवॉइड करने पड़ेंगे, यानी स्वीकार करने पड़ेंगे। ऐसा कोई भी नहीं होगा जो उसको अवॉइड नहीं करेगा, यानी स्वीकार नहीं करेगा, सबको मानने पड़ेंगे, एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। तो रिटर्न में होनी चाहिए। ऐसी सिचुएशन में जब हम किसी पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं तो कंप्रोमाइज़ करना चाहते हैं, तो क्या करें कि भाई आज तो ठीक है, आज मैंने कह दिया ठीक है भाई एग्री हैं, लेकिन कल को भी पलट गए और हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है, तो इसको हमें रिटर्न में करना पड़ेगा। And these rules lay down how the rulers are to be chosen in future. और ये जो रूल्स हैं ये इस तरीके के होने चाहिए कि ये डिसाइड कर सके कि आने वाले फ्यूचर में हमारा रूलर्स कैसा होगा, कौन बनेगा, कौन शासन करेगा, कि गवर्नमेंट कौन बनेगी। These rules also determine, और ये रूल्स इस तरीके से बनाए जाएं, इन चीज़ों का ध्यान रखा जाए कि what the elected governments are empowered to do, उसके पास क्या एम्पावर्ड होनी चाहिए, शक्ति होनी चाहिए करने के लिए कोई भी काम, and what they can not do, और वो क्या नहीं कर सकता। क्योंकि स्टूडेंट गवर्नमेंट कोई भी बने, ऐसा नहीं है कि भाई, क्योंकि हम जानते हैं गवर्नमेंट होती है सबसे ज़्यादा पावरफुल, और आप भाई कोई भी इंसान क्यों ना हो किससे डरता है, जो ज़्यादा पावरफुल में होता है। क्योंकि अगर आपको पता हो, जैसे कि एग्जांपल देखो, आप एक जंगल में हो, एक शेर और एक आपके दूसरे साइड हिरन खड़ा है, तो आप किसके ज़्यादा आप डरेंगे? सीधी सी बात है शेर से डरेंगे, क्योंकि आपको पता है कि कहीं हमें लॉस ना हो जाए। तो इसी तरीके से गवर्नमेंट के पास भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा पावर होंगी तो आपको क्या होगा, उसी से डरने की ज़रूरत है, क्योंकि वो कुछ ऐसा ना करे जो उसको नहीं करना चाहिए। तो उसके लिए भी एक रूल रेगुलेशन होना चाहिए कि मतलब उसको क्या करना चाहिए गवर्नमेंट को और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि किसी भी कंट्री के अंदर जो सबसे ज़्यादा पावरफुल होती है वो कौन होती है, गवर्नमेंट होती है। And these rules will work only if the winner cannot change them very easily, और मतलब sorry what they cannot do. And finally these rules decided the rights of the citizen, और ये रूल्स जो लिखे जाएं वो ये डिसाइड करें कि सिटीज़न के क्या राइट्स हैं, यानी क्या अधिकार हैं। आपने पढ़ा भी होगा फंडामेंटल राइट्स और ड्यूटीज़ के बारे में, तो वो यही है कि Constitution में पता होना चाहिए, लिखा होना चाहिए कि आपके राइट्स क्या हैं और क्या नहीं है। जैसे कि सरकार को पता है उनको कि क्या करना है क्या नहीं करना है, पता चले कि वो ही अपने सारे वर्क करे जा रहे हैं और जो उनके सा, साथी हैं उनको पता ही नहीं है कि भाई क्या करना है क्या नहीं, बस वो आ, उनके नीचे दब के रह गए हैं और उनको उनके रूल रेगुलेशन मानने पड़ रहे हैं गवर्नमेंट की। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। This rules will work only if the winner can not change them very easily, और ये रूल्स जब भी मानने होंगे जब आसानी से कोई इसको चेंज ना कर पाए। पता चले दूसरी सरकार आ गई, कोई भी सरकार आ रही है, जब जिसका मन कर रहा है अपनी इच्छा अनुसार उसको चेंज करके और अपना रूल बनाए जा रहे हैं अपने हिसाब से जो उनको सही लग रहा है। तो जो विनर है, सरकार है, वो इस ईजिली उसको चेंज ना कर पाए। And this is what the South Africans did, और ये पता हो कि साउथ अफ्रीकन क्या करें, क्या उनको पता होना चाहिए। And they agreed on some basic rules, और वे एग्री हो जाएं, कुछ होते हैं ऐसे बेसिक रूल्स पे। And they also agreed that the agreed that these rules will be supreme, that no government will be able to ignore this.
और जो ये रूल्स बनाए जाएँ, Constitution बनाया जाए जिसमें ये सब लिखा जाए कि किसका क्या राइट्स है और कितनी ज़्यादा पावर है, तो ये कोई भी गवर्नमेंट क्यों ना हो उसको इसको फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि सबसे सुप्रीम Constitution को माना जाए, उसमें लिखे गए रूल रेगुलेशन को माना जाए, कोई भी क्यों ना तोड़े तो उसको पनिशमेंट मिलनी चाहिए। And this set of basic rules is called a constitution. और Constitution किसे कहते हैं? I hope you understand. Constitution का मतलब है कि एक कंट्री है, कंट्री के अंदर जब सेट किया जाता है रिटर्न रूल, यानी जब लिखे जाते हैं कोई भी रिटर्न रूल्स होते हैं उस and accept by all people in the country, और कंट्री के अंदर जब सभी लोग उसको स्वीकार कर लेते हैं तो वो क्या कहलाता है? Constitution कहलाता है। तो स्टूडेंट ये डेफिनेशन है और इजीली आप इसको समझ सकते हैं और लर्न कर सकते हैं कि Constitution में आ, किस तरीके के रूल होने चाहिए और कौन इसको लिखे और कौन इसको चेंज ना करे। That means कि Constitution में ऐसा नहीं होना चाहिए कि अपनी मर्जी से कोई भी कुछ कर सके। ट्रस्ट होना चाहिए। सबसे मेन चीज़ भाई लॉ है, कानून है, उस पर अगर आपको ट्रस्ट होगा तभी तो आप उस आपका आपके मन में डर होगा और आप कोई भी काम करने से पहले दस बार सोचेंगे कि भाई सही क्या है गलत क्या है। और अगर आपके मन में डर नहीं है या फिर लॉ आप आप उसको कुछ नहीं समझते हैं तो आप कुछ भी करने के लिए सोचेंगे। And constitution making is not unique to South Africa. अगर हम Constitution की बात करें, सिर्फ एक साउथ अफ्रीका ही नहीं है जहां Constitution बनाया गया। Every country has diverse group of people. आपको हर कंट्री में अलग अलग ग्रुप नज़र आएंगे। जैसे कि आप देखेंगे इंडिया का एग्जांपल ले लीजिए, हर यहाँ पे रिलीजन का, हर रिलीजियस जो है, सबके अलग अलग जो धर्म है, सबके यहाँ पे लोग रहते हैं। And their relationship may not have been as a bad as that been that whites and the blacks in South Africa. और ऐसा ज़रूरी भी नहीं है स्टूडेंट कि जैसे कि आपने साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल देखा कि वाइट्स और ब्लैक पीपल्स में किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, तो ज़रूरी नहीं है दूसरी कंट्री में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हों। जैसे कि इंडिया में इतने सारे लोग रहते हैं, अलग अलग उनकी लैंग्वेज है, कस्टम है, कल्चर है, लेकिन फिर भी कितने इंटीग्रेशन आप देखने का आपको मिलेगा, कितना प्यार मिलेगा, कितनी एकता मिलेगी। तो ज़रूरी नहीं है कि रिलेशन हमेशा ख़राब ही होते हैं डाइवर्स होने की वजह से, मतलब अलग अलग कंट्री के अंदर ग्रुप होने की वजह से ज़रूरी नहीं कॉन्फ्लिक्ट होगा। But all over the world people have differences of opinion and interest. लेकिन हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि हर कंट्री के अंदर रहने वाले लोगों के अलग अलग डिफरेंस ओपिनियन, राय अलग होती है, उनके इंटरेस्ट अलग होते हैं। And whether democratic or not, और डेमोक्रेटिक हो या ना हो ये ज़रूर नहीं है। Most countries in the world need to have this basic rules. लेकिन Constitution सभी चाहते हैं कि डेमोक्रेसी चाहे कंट्री हो ना हो, लेकिन Constitution कंट्री में होना ज़रूरी है, रूल्स होने चाहिए। And this applies not just to governments, और ये सिर्फ एक गवर्नमेंट के लिए नहीं है कि भाई ठीक है अप्लाई कर दो गवर्नमेंट भी rule regulation. Any association needs to have it constitution. कोई भी संगठन क्यों ना हो, Constitution उसके लिए होना चाहिए, ज़रूरत है रूल रेगुलेशन की। It could be a club in your area, या आपके एरिया में कोई क्लब है या कोऑपरेटिव।
कोऑपरेटिव है तो दैट मीन्स वहाँ Constitution होना चाहिए। And the constitution of a country is a set of written rules that are is a set of written rules that are accept by all people living together in a country. That means किसी भी कंट्री में सोसाइटी और a political party they all need a constitution. यानी कोई भी कोऑपरेटिव क्यों ना हो, कोई भी आ, मतलब जिसे कह सकते हैं सोसाइटी क्यों ना हो, पॉलिटिकल पार्टी क्यों ना हो, या कोई गवर्नमेंट ही क्यों ना हो, सबके लिए Constitution की ज़रूरत है। और Constitution की से क्या होते हैं जिसको पीपल वहाँ पे रहने वाले कंट्री में लोग होते हैं उसको एक्सेप्ट करना पड़ता है। Constitution is the supreme law, एक सबसे ऊपर लॉ होता है, and determines of the relation among people living in a territory and also the relationship between the people and government. यानी ये एक ऐसा Constitution बीच का काम करता है, उस किसी भी कंट्री में रहने वाले जो लोग होते हैं उसके रिलेशन जो होते हैं उस गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेट का काम करता है। And constitution a constitution does many things. और अब हमने जो एक क्वेश्चन था कि what does a constitution do, अभी तो हमने पढ़ा कि Constitution why do we need, हमें Constitution की ज़रूरत क्यों होती है। अभी हम पढ़ेंगे what does a constitution do, यानी Constitution करता क्या है, संविधान का काम क्या है। First, it generates a degree of trust and coordination that is necessary for different kind of people to live together. सीधी सी बात है, जैसे कि आपने देखा एग्जाम्पल साउथ अफ्रीका का कि एक ट्रस्ट भी तो होना चाहिए ना। ट्रस्ट करने के लिए क्या होगा कि रिटर्न में कोई चीज़ होती है तो हम उस पर ज़्यादा बिलीव करते हैं। आप खुद ही एग्जांपल समझ लो, अगर ओरली अगर हम कोई चीज़ आपस में कहते हैं तो क्या होता है, वो मीनिंग क्या होता है दूसरे पर्सन तक पहुंचने तक चेंज हो जाता है, और कई बार क्या होता है वो भूल भी सकता है, लेकिन रिटर्न में क्या होगा कि हमेशा वो क्या रहेंगे, प्रूफ में रहेंगे, तो इसीलिए ट्रस्ट बना रहता है। Second, it specify how to government will be constitute. और सेकंड ये पता चल जाता है स्पेसिफाइज गवर्नमेंट, यानी जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट है, कोई भी गवर्नमेंट क्यों ना हो उसकी स्पेसिफिक होती है, यानी उसको किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूट किया जाए, उसके इलेक्शन, इलेक्शन में उसको इलेक्ट कैसे किया जाए, उसकी पावर क्या है, वो किस तरीके से इलेक्ट होकर पावर में आएगा। अगर ये कॉन्स्टिट्यूट में होगा तो वो ईजिली कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा, गवर्नमेंट ईजिली बन सकती है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, लोकल गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, कोई भी गवर्नमेंट क्यों ना हो। Who will have power to take which decisions, और जो पावर में होगा उस वो किस तरीके के डिसीजन ले सकता है, तो ये संविधान यानी Constitution में ही लिखा होता है। Third, it lays down limits on the power of the government and tells us what uh, the rights of the citizen are. और तीसरी अगर हम देखें तो एक लिमिट्स और पावर को डाउन करता है गवर्नमेंट, यानी ऐसा ना हो सुप्रीम पावर बन जाए और अपनी ही गवर्नमेंट चलाए, किसी की सुने ना, सारे काम खुद ही खुद ही करे जाए, डिसीजन खुद ही ले जाए, तो वो सिटीजन के राइट्स और अपनी पावर का, अगर उसकी गवर्नमेंट की पावर की लिमिट होंगी और सिटीज़न के क्या-क्या राइट्स होते हैं, क्या-क्या अधिकार होते हैं, ये एक संविधान बताता है। Fourth, it expresses that aspirations of the people about creating a good society. और एक मतलब संविधान का क्या होता है, एक एस्पिरेशंस होती है, एक अभिलाषा होती है लोगों की, सबकी इच्छा होती है कि हमारी सोसाइटी में ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, यानी फ्रीडम होनी चाहिए या ये होना चाहिए। तो जो उनकी एस्पिरेशंस होती हैं लोगों की, वो भी एक Constitution को कंप्लीट करने करता है, क्योंकि Constitution एक सोसाइटी में क्रिएट करता है एक एटमॉस्फेयर गुड वाला, यानी अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है। And all countries that have constitutions are not necessarily democratic necessarily. That means सभी कंट्री में constitutions uh, ज़रूरी नहीं है कि वो uh, have constitution are not necessarily democratic. That means किसी भी कंट्री में Constitution uh, तो है लेकिन ज़रूरी नहीं है वो डेमोक्रेटिक हो। But all countries that are democratic will have constitution. मतलब किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में ये ज़रूरी नहीं है कि भाई वो Constitution में है या नहीं है। That means कि सभी कंट्रियों में Constitution है तो ज़रूरी नहीं है वो डेमोक्रेटिक होगा। But all countries that are democratic, अगर डेमोक्रेटिक है तो ये तो श्योर है कि वो Constitution होगा। अब इसको अच्छी तरीके से समझ लीजिए, इस लाइन में कंक्लूजन निकल के आता है कि किसी भी कंट्री का Constitution होना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि वो Constitution है तो वो डेमोक्रेटिक ही होगा, लेकिन डेमोक्रेटिक है यानी लोकतंत्र है तो वो Constitution होगा ही होगा। इसको आपको क्लियर करना है। After the War of Independence against Great Britain and the Americans gave, uh, gave themselves a constitution. Uh, Britain से अमेरिका ने स्वतंत्र होके अपने आप को Constitution उन्होंने लिखा एंड आफ्टर the उन्होंने अपने Constitution बनाया एंड उसके बाद रेवोल्यूशन के बाद फ्रेंच ने भी अप्रूव करा डेमोक्रेटिक Constitution को अपने आप को स्वतंत्र करने के बाद and then it was become a practice in all democracies to have written constitution और धीरे धीरे ही सब कंट्रीज़ के अंदर रिटन कॉन्स्टिट्यूशंस को पसंद किया जाने लगा और फिर वो Constitution बनने लगा। तो I hope you understand the what why we need, हमें Constitution की ज़रूरत क्यों है आपने समझा, और what does a constitution do, Constitution करता क्या वो हमने समझा।